वेल्कम हूँ नीरजकन्सर आठ वाड़े आपनु टेक गुरुमा स्वागत करोशू। आठ वाड़े आपने टेक गुरुमा जोएशू रेड्मी 6 प्रो नो रिव्यू। आफ़ोन रेड्मी 5 प्रो करता कहीरी ते अलग छे तेनी वाद करीशू। आसाथे जी वीवो एवी 11 प्रो पन लॉंच करयो छे। आफ़ोन तम्हें खरीदी शको छो के नहीं अनी तीनी सू खासियत छे। इनी पन वाद करीशू। अन्ने आ उपरांत निकोन अने फुजी फिल्में त्रौन नवा केमेरा लॉंच करया छे। आ त्रने केमेरा नो फर्स्ट लुक जोईशू अने अन्य न्यूज जोईशू टेक न्यूज मां। Redmi Note 5 Pro नी सफरता बाद शाव मी रेड्मी मां नवी सीरीज एटने के Redmi 6 सीरीज लहीने आव्यो छे। आ सीरीज मां अनिया सीरीज नी जैम 6A अने 6 नो तो समावेश करवा मां आव्यो छे। साथे अलग वेरियेट प्रो पर शामिल छे। हेटले के Redmi 6 Pro पर लॉंच करयो छे। आ फोन 15K नी केटेगरी मां आव्यो छे। तो सूच है आ फोन नी खास्याच जो ये आ रीव्यू मां। Redmi 6 Pro 5.8 इंच फुल HD ब्लस डिस्पले साथे आव्यो छे। फोटोग्रापी मांटे फोन मां 12 प्लस 5 मेगा पिक्सल ड्यूर रेर कैमेरा आपवा मां आव्यो छे। जे F2.2 अपार्चर साथे आव्ये छे। सेल्फी मांटे F2.0 अपार्चर वाडू 5 मेगा पिक्सल फ्रेंट कैमेरा छे। Redmi 6 Pro Snapdragon 625 प्रसेसर पर काम करे छे। अन्य ओपरेटिंग सिस्टम मांटे Android 8.1 Oreo पर बेस्ट MIUI 9.6 आपवा मां आवी छे। रेम अने स्टोरेज ना कॉंबिनेशन मां शाव मीए बे वैरियेंट लॉंच कर्या छे। 3GB RAM साथे 32GB स्टोरेज अने 4GB RAM साथे 64GB स्टोरेज आपवा मां आव्य। बन्ने वैरियेंट मां 256GB सुधी स्टोरेज ने एक्सपांड करी सकाई छे। Redmi Note 6 Pro 4000 mAh बैटरी साथे आवे छे। अने तेनी किम्मत 10,9900 और 12,9900 रूपिया राखवा मां आवी छे। वाद करिये फोन ना लुक्स नी तो Redmi 6 Pro पहली नजर माजो ता Redmi 5 Pro जेवो लागे छे। फोन नू नू नॉच दिस्पले तेले बाकी ना Redmi Phone थी अलग बनावे छे, परतु Poco F1 थी ते वधारे अलग ना थी। एटले फोन Redmi 5 Pro अने Poco F1 नू मिक्स वर्जन जेवो लागे छे। अहीं लुक्सिंपल राखवा मां आवी छे, कोई वधारे वाव फेक्तर ना थी। जोके एना थी वधू कोई फरियाद ना थी, पड़ हाँ फोन थोड़ो बारी चौक कस लागे छे। Redmi 6 Pro नू डिस्पले इंप्रेसिव छे, कलर रिय प्रोडक्शन थिलाईने प्राइटनेस इंटेंसिटी सुधी बतुच सारू छे, आ फोन पर वीडियो जोवानू अने गेम रमवानू मजेदार छे। हालमाज लॉंच थायला गणा फोन नी जेम, Redmi 6 Pro मा पन नौच डिस्पले आपवामा आवी छे। आ फीचर फोन ने एक अपडेटिड लुक आपे छे। पन जो तमिने नौच ना घमतु होई तो तेने बंद करवानों अब्शन राखवामा आव्यो छे। डिस्पले ना कलर टोन ने अमुक मरियादा सुधी पडली पन शको छो। फोन नू बिल्ड दमदार छे अने तेना बैक पर आपेलू मेटल फिनिश तेना हैंडेलिंग ने सरण बनावे छे। फोन पर फिंगर प्रिंट ना निशानों पन खास देखाता नथी। रन्तु हाँ फोन लो लाइट परफोर्मन्स मां मार्क आई जाए छे। पचि बले सेल्फी कैमेरा होई के रोयर कैमेरा बनने लो लाइट मां सारू काम नथी करता। रेड्मी 6 प्रो नो ड्यूल रेर कैमेरा नू खास फीचर छे पोट्रेट मोडल एटलेके फोटो मां बुके इफेक्ट आपवी। अने तेमा फोन सारू काम करे छे। अन्ये रेड्मी फोन नी जेम 6 प्रो मां पन फिल्टर्स अने प्रो मोड आवेला छे। सेल्फी कैमेरा डेलाइट मां सारा फोटो कैप्चर करे छे अने तेमा बेक्ड्राउंड ब्लर करवानों पन विकल्प छे। अपहु अक्यूरेट नाथी पन काम चाली जेशे। फोटो नू कलर रीप्रोडेक्शन पन सारू छे अने डीटेल्स पन कैप्चर करे छे। फ्रेंट अने रेर बनने कैमेरा फूल एजडी रिजोल्यूशिन मां वीडियो बनावी शके छे। साथेज टाइम लेप्स अने स्लो मोनों पन आप्चिन आपवामां आव्यो छे। शाव मीना अन्या फोन नी जेम रेड मी 6 प्रो पफोर्मल्स डिपेंडेबल छे। एटलेके वैल्यू फोर मनी जेवो छे। जोके कॉंपेटीशन नी वाद करिये तो स्नेप ग्रेगन 625 नी जग्या है स्नेप ग्रेवगन 635 शारो अप्सन साबित थते। रेड मी 6 प्रो पर दरेक काम सरण ताथी थाई जाए छे अने तेमा कोई पन लेग जोवा न थी मरता। पची बले ते मल्टीपल एप्स मा स्वीच करवानू होई के पची मॉडरेट गेमिंग। रेड मी 6 प्रो एमा यू आई पर काम करेशे। जे सिम्पल अने इजी टू यूज चे। सेकंड स्पेस, ड्यूल एप्स जेवा फीचर्स पन आ फोन मा तमने वापरवा मल से। इजी एक्सेस माटे क्विक बॉल अने गणा बदा गेस्टर सपोर्ट पन तमारा कामने सरण बनावे छे। परन्तु हाँ, आमा कोई वधारे खास फीचर नथी मडता। इटले के तमे जो रेड मी यूजर रही चुक्या छो तो तमारा माटे फोन मा काही पन नवू रेड मी 6 प्रो भले अनिया बाबतों मा अलग न होई, पर तेया बैटरी नी वाद माँ थोड़ो अलग छे। कारण के आमा 4000 mAh नी बैटरी आपवा मा आवी छे। अने आ बैटरी आराम थी डोर दीवसुदी चाली शके छे। फोन नी बैटरी दमदार छे, परन्तु तेने चार्ज करवा माटे जूनों माइक्रो यूस्बी पोर्ट आपवामा आवे हो छे। जेना थी फोन ने चार्ज थवामा बै कल्लाक लागी जाई छे। जोके फोन नी किम्मत ने जोता वदू काई एक्सपेक्पन करी शकाई ए सेक्योरेटी नी बाद करिये तो फोन मार फिंगरब्रिंट स्कैनर आने फेस रेकगनीशन पण आपवामा आव्यू छे। बन्ने इक्वली फास्ट आने एक्यूरेट छे। फोन नी नीचे आपवामा आवेला स्पीकर नी क्वालेटी सारी छे पर ते वदू लाउड नथी रेडमे 6 प्रो ड्यूल सीम फोन चे अने मेमरी एक्स्पांड करवा माटे अलगधी स्लोट मना आपवामा आव्यू छे। वेल तो हवे आविये फाइनल वर्ड डीक पर के तमें रेडमे 6 प्रो डे खरीदी शको छे के नहीं। इंडिविड्यूली जो ये तो आएक सारो पैकेज फोन चे आने बचेट प्रमाल है डिस्प्ले केमेरा आने बैटरी नू परफार्फार्मन्स पर सारू छे। पर तुँ आ केटेगरी मां कॉंपेटीचिन गणी टफ छे। आ सेग्मेंट मां गणा अन्या फोट अवेलेबल छे जे मां शाओमी नो रेडमी 5 प्रो साथे ओनर 9N लो पर समावेस थाई छे। जो के तेमने रेडमी 6 प्रो मां स्पेसिफिकेशिन अपग्रेड मले छे। एला मांटे थोडू बजेत वधार्वू पडशे पड़े ये वर्थ छे। एल्ले साओमी रेडमी 6 प्रो ने मारा तरफ थी मले छे थामसाब। वेल तो अत्यारे एक समय थायो छे टेक गुरूमा विराम नो विराम बात तमे तरतावू अने आपणे जोईसू वी 11 प्रो नो रिव्यू। विराम बात फरी एक वर आपनू टेक गुरूमा स्वागत छे। गड़ा बदा फोन प्रो नाम साथे लॉंच करवा मावी रहा छे। आवोज एक फोन वीवो ए वीवो 11 प्रो साथे लॉंच करयो छे। आव फोन येंदर इन डिस्प्ले फिंगर प्रिंट सेंसर छे। अने साथे 25 मेगा पिक्सल AI लेस कैमेरा छे। आव फोन नो रिवीव आपी रहा छे अमारा शयोगी शिबानी घरत तो आवो जईए इमनी पांसे। Hello boys and girls, मैं हूँ शिबानी घरत और आज कल के बहुत ही जाधा competitive smartphone market में एक simple formula है जो कई smartphone makers आजमा रहे हैं वो है कि कुछ अलग करते हैं, कुछ different करते हैं। कई consumers आपके phone के बारे में बात करना शुरू हो जाते हैं। तो कितना effective या फिर useful है ये different ये मैं आज आपको बताऊंगी मेरे हाथ में है Vivo V11 Pro तो क्या है ये phone आपको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए ये मैं आज आपको बताऊंगी लेकिन सबसे पहले देखते Vivo V11 Pro में 6.41 इंच का Full HD Plus Super AMOLED डिस्पले है ये काम करता है Qualcomm Snapdragon 660 प्रोसेसर पर जिसका साथ देती है 6GB RAM और 64GB internal storage डिवाइस की स्टोरेज को Micro SD Card की मदद से 256GB तक बढ़ाया जा सकता है फोन की खासियत है इसका In-Display Fingerprint Scanner इसके साथ ही ये Android 8.1 Oreo-based OneTouch OS 4.5 पर चलता है Vivo V11 Pro में 12 प्लस 5MP का Dual Rear Camera सेटप दिया गया है वहीं Selfie और Video Calling के लिए इसमें 25MP Selfie Camera Artificial Intelligence की साथ आता है Vivo V11 Pro में 3400mAh की Dual Engine Fast Charging वाली बैटरी दी गई है Connectivity के लिए इसमें Micro USB Port, Triple Card Slot और Face Unlock जैसे Features है Vivo V11 Pro की कीमत है 25,990 रुपए सबसे पहले Looks और Feel की बात करते हैं बहुत ही Beautiful Looking Device है ये Front की तरफ Water Drop Notch दिया गया है Almost ऐसे लगता है कि है ही नहीं Notch बहुत ही Beautiful Phone है Back अगर आप देखे तो Beautifully जो Blue और Purple कलर है वो Beautifully Merge करता है Black कलर के साथ लेकिन हां Back के बार में जरूर कहूंगी कि Fingerprint Magnet है मतलब एक दो इस्सिमाल के बाद ही आप जान जाएंगे कि Immediately Fingerprints को अट्रैक करता है लेकिन बहुत ही Sleek Good Looking Phone overall है 26,000 रुपए का फोन है यानि 25,990 रुपीज का फोन है लेकिन लगता नहीं है It looks like an expensive device Display की बात करते हैं बहुत ही Good Looking और Beautiful Display है इसका Viewing Angles In fact, Display के बहुत अच्छे है अगर आप मेरी तरह है जो बहुत जादा Netflix या Hotstar जैसे OTT Platforms अपने फोन पर देखते हैं On the move या फिर on the go तिन आपके लिए This is a perfect display Video Viewing Experience Overall इस फोन पर काफी अच्छा है और चाहे आप इंडोर हो या आउट्डोर डिस्पले का Overall Experience is very very good Performance की बात करें तो Vivo V11 Pro को पावर करता है Snapdragon 660 IAE Processor अभी इसमें 3400 mAh की बैटरी दी गई है Regular इस्तमाल के लिए This is a good device लेकिन आप बहुत ही ज़्यादा High Performance expect करते हैं आपके फोन से बहुत ही ज़्यादा Multitasking expect करते हैं या फिर High End Games खिलते हैं अगर आप एक Hardcore Gamer है तिन इस इस नॉट दे डिवाइस फो यू On paper पाफुल है लेकिन actual performance wise उतना ज़्यादा खास नहीं है I was expecting की जितना इसका asking price है यानि 26,000 रुपे की इसकी asking price है उस असाब से थोड़ा और पाफुल होता तो मज़ा आ जाता Battery life की अगर हम बात करें तो इसमें dual engine fast charging tech दिया गया है It sounds very very fancy उतना ही ज़्यादा effective है In fact, 30 minutes में 70% आपका phone charge हो जाता है Yes, from 0 to 70% in 30 minutes So, बहुत ही ज़्यादा fast or speedy charging है इसको मैं आसानी से compare कर सकती हूँ Let's say, 1 plus 6 के साथ क्योंकि उतनी ही तेज 1 plus 6 की भी charging है शाया थोड़ी ज़्यादा तेज हो लेकिन उतना ही ज़्यादा effective है इसका fast charger साथ ही दिन भर, मतलब एक single charge पर दिन भर इसकी battery चल जाती है 3400 image की battery इसमें दी गई है जैसे मैंने पहले कहा And it is pretty good ये device one touch OS 4.0 पर चलता है जो Android 8.1 Oreo पर based है आने वाले दिनों में इसको Android Pie का update मिलेगा के नहीं इस पर कुछ ज़्यादा clarity नहीं है लेकिन हाँ इसमें एक 6 GB की RAM और 64 GB की internal storage दी गई है जिसे आप एक micro SD card की मदद से expand कर सकते है So space won't be an issue In display fingerprint sensor ये बहुत ही ज़्यादा unique और innovative feature है Vivo V11 Pro का हाला कि इस feature को Vivo ने अपने Vivo Next और Vivo X21 में introduce जरूर किया था लेकिन बहुत ही ज़्यादा effective या फिर useful feature नहीं है ये थोड़ी हद तक एक जो dedicated space है fingerprint sensor की जो आपके phone में दी जाती है आइधर front की तरफ या फिर back की तरफ उसे ये घटाता है लेकिन जो in display fingerprint sensor है इस phone में मौझूद वो बिल्कुल भी snappy नहीं है कई बार बहुत देर तक आपको आपके finger को आपके display पर प्रेस करना पड़ता है for the phone to unlock या फिर कई बार ऐसा हुआ है कि दो तीन attempts लगते है for you to unlock the phone What is the solution? There is a solution which is face unlock infrared illuminator या फिर face unlock fancy नाम है उतना ही fancy काम है for example मैंने कहा कि fingerprint sensor इसका बहुत ही ज़्यादा effective या फिर useful नहीं है fingerprint sensor की सारी खामियों को इसका infrared face illuminator या फिर face unlock पूरा करता है low light conditions में बहुत ही ज़्यादा effective है easily आपके face को unlock करेगा in fact company का कहना ये है कि 1024 facial features को recognize करता है ये और face को smoothly unlock करता है जी हाँ smooth तो जरूर है और बहुत ही ज़्यादा snappy और effective है इसका facial unlock camera की बात करते हैं तो इस phone में 25 megapixel का front camera और 12 megapixel और 5 megapixel का dual rare camera setup दिया गया है camera इसका काफी अच्छा है लेकिन उतना भी ज़्यादा अच्छा नहीं है खासकर low light conditions में pictures में आपको थोड़ा बहुत noise जरूर नजर आएगा लेकिन इस price range में अगर आप बात करें यानि 25 से 30,000 रुपे की category की अगर हम बात करें तो इसका camera is better than the rest final verdict की अगर हम बात करें तो it all boils down to price 25,990 रुपे इसकी asking price है camera is decent, performance is decent, अच्छी खासी battery life है, fingerprint sensor उतना कुछ ज़्यादा खास नहीं है हाला कि this is the most innovative point about this phone, जो facial unlock है वो बहुत ही ज़्यादा beautiful है और एक्दम snappy है it's an all-rounder but I would say कि जिसे कहते है कि jack of all trades, master of none, there is something like that with this phone जब इसकी price range में आपको Poco या फिर Nokia 7 Plus जैसे options मौजूद है तो आप इस phone में क्यूँ invest करेंगे वेल तो प्रोफेशनल कैमेरा नी अंडर एक नवोर ट्रेंच सदू थोयो छे अले एफ ट्रेंच है mirrorless कैमेरा नू आ अठवाड ये Nikon द्वारा बे अले Fujifilm द्वारा एक mirrorless कैमेरा ने लांच करवा मा आवयो छे आप त्रणे कैमेरा नो फर्स लूक आपी रहा छे अमारा सयोगी भावना सती तो आओ जईए इमनी पासे mirrorless कैमेरा प्रोफेशनल कैमेरा का एक बड़ा और एक प्रोमिनेंट सेगमेंट बनता जा रहा है इसलिए कई सारे ब्रांड इसमें अल्रेडी मौझूद हैं और अब और भी प्लेयर्स आड़ होते जा रही है Nikon ने अपना पहला फुल फ्रेम मिररलेस कैमेरा ब लांच कर दिया है सीरीज लांच किया है यहापर जिसका नाम है Z-series जो ISO की रेंज रहेगी वो यहाँ पर 64 ISO से आप 25600 ISO इसको सेंसिटिविटी यहाँ पर होगी प्राइसिंग की मैं बात करूं इसकी तो यह जो बॉडी उली है इसकी कीमत होगी 2,69,950 रुपीस यह तो हुई Z-7 की बात Z-6 पर आया है तो इसमें मिलता है आपको 24.5 मेगा पिक्सल का इमेज सेंसर और इसमें पर इसमें पर कॉंटिनियूर शोट्स हैं वह ज़्यादा मिलेंगे आपको इसे मिल सकते हैं और 4K रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं यह तो हुई डिफरेंसिस की बात क्या दोनों कैमरास को अलग बनाता है सिमिलारिटी इसकी मैं बात करूं है आफिर निकॉन ने यहाँ पर एक नया चीज लॉंच किया वो है लेंस माउंट पहले जो निकॉन के कैमरास से वो F माउंट के साथ आते थे लेकिन आप Z माउंट के साथ आएंगे तेकर अगर आप सोच रहे हैं कि Z माउंट की वज़े से वो अपने पुराने लेंस है जो उसका इसमाल नहीं कर पाएंगे इसा नहीं है निकॉन जो है वो F2Z अडाप्टर भी लेकर आया है तो आप अपने पुराने लेंस को भी नए कैमरास के साथ अटाच कर पाएंगे हाला कि इसके अडिशनल कॉस्ट आपको ही बैर करनी पड़ेगी इसके लिए आपको एक्स्ट्रा पैसे खर्च करने पड़ेंगे कीमत की बात करें, Z6 की कीमत सिर्फ बॉड़ी की शुरुवात होती है 1,69,950 रुपीज से इसके लाव अगर आपको अड़ाप्टर खरीदना है या फिर अडिशनली किट्स खरीदनी है तो उसका अडिशनल प्राइस आपको देरा पड़ेगा और Z7 की कीवच जैसा मैंने बताया है यहापे जो बॉड़ी उनली है उसकी कीमत है 2,69,950 रुपीज सिर्फ Nikon ही नहीं बल्कि Fujifilm ने भी mirrorless camera में अपना नया player उतार दिया है X-T3 जो X-Series है जिसमें पहले भी mirrorless cameras आ चुके हैं उसी का अब ये extension है यहाँ पर आपको मिलता है 26.1 megapixel का image sensor और जिसकी खासियत है कि यह 30 fps पर आपको continue shot दे सकता है और Fujifilm कहा रहा है कि यह अब तक का world's fastest camera होगा इसके अलावा जो प्रोसेसर है image processing के लिए जो CMOS processor पहले Fujifilm इस्तमाल तरता था उसका 4th generation आप यहाँ पर इस्तमालोगा और faster processing होगी इसके अलावा connectivity के options में भी कुछ improvement किया गया है यहाँ पर आपको 35 mm जो jack है audio jack वो camera की body में ही मिलेगा और जो SD card का support है dual SD card support है वो XT2 में भी आपको मिलता था इसके साथ-साथ files transfer करने के लिए अब micro USB port की जगा type C port मिलेगा कीमत की बात करें तो fuji film XT3 की कीमत 1,17,999 रुपय है और अगर आप इसे 1855 mm lens के kit के साथ लेते हैं तो उसकी कीमत होगी 1,49,999 रुपय वेल तो बस आ अठवाले टेक गुरू मा आटलूज वधू रीव्यू माटे तम्हें अमारी साथे जोडायला रहो तम्हें अमारी साथे फेसबूक, ट्वीटर, इमेल अने यूट्यूब द्वारा जोडायला रही शको छो त्या सुधी मने आप जो रजा अने जोता रहो C NBC Bajar, stay connected.